Hello guys, welcome to my channel all about budgies and finches. तो आज हम फिर से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लेके आए हैं कि आप Budgie से आसानी से breed kaise ले सकते हैं। बड़े लोगों के पास ब्रीडिंग नहीं आ रही होगी, मतलब प्रॉब्लम्स हो गए या फिर एक साल से हो गए, कितने महीने हो गए, ये सबके लिए जिसके पास एक पेयर है वो भी breed करना चाहता है, ये सबके लिए मैं आज इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि आप Budgies को आसानी से कैसे breed कर सकते हैं, कैसे मैं breed करता हूँ, और वही मैं ट्रिक्स आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आपको ज़रा भी स्किप नहीं करना है, पूरा देखना है, क्योंकि मैं पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ पेयरिंग से लेके अंडे देने तक कि आप ये सब कैसे करें। तो बढ़ते हैं इस टॉपिक की तरफ। तो Budgies बड़ा मतलब थोड़ा अलग पक्षी है, जैसे कि फिंचेस में देखा है तो उनकी पेयरिंग आप कुछ भी मेल फीमेल रख दो वो कर देते, लेकिन Budgies में आपको पेयरिंग करनी पड़ती है। मतलब आपको पहले समझना पड़ेगा ये ऐसे कि ऐसा ये मत समझो मेल फीमेल आया तो breed करेगी, उनकी जब पेयरिंग होएगी मेल फीमेल रहेगी तभी और एडल्ट रहेगी तभी breed करेगी। तो अगर आप तुरंत breed चाहते हैं, मतलब दो महीने के अंदर ही आपको ब्रीडिंग चाहिए, तो मैं जो टेक्निक आपको बता रहा हूँ उसे वो ऐसा आप करो। और अगर आपका समझो पहले से आपने ख़रीदे तो भी आप देखो कि मैं जो बोल रहा हूँ वैसा है क्या, उसके हिसाब से आप चेंजेस करो। तो पहला आपको करना है, पहले तो आपको केज लेना है अच्छे साइज़ का। अभी मैं केज का आपको मेजर नहीं बताऊँगा क्योंकि सब केज अलग अलग साइज़ के होते हैं। आपको ऐसा केज लेना है जिसमें बर्ड सामने ऐसा उड़ उड़ सकता हो, मतलब उसके पंख खुलते होंगे उड़ने के टाइम, ऐसा केज लेना है। मतलब याद रखना पक्षी का भी नीचे से ऊपर नहीं उड़ता, वो ऐसा सीधा उड़ता है या फिर ऐसा धीरे धीरे ऊपर जाता है, लेकिन सीधे इसमें जाता है। तो वैसा आपको केज लेना है जिसमें थोड़ा उसको उड़ने को मिलता हो। उसके बाद उस केज को ना आपको एक फिक्स करना, मतलब एक जगह फिक्स करना जहाँ पे कम लोग आते होंगे अपने घर के, या फिर अपने गैलरी में रख सकते हैं। मैं तो गैलरी में रखता हूँ ज़्यादातर, तो वैसे आपको रखना है जहाँ पे लोग है ना कम आते होंगे। और बार बाद में हिलाना, मतलब आप पहले ही सोच के रखो किधर आप केज रखेंगे, वहाँ से आपको हिलाना नहीं है, उधर ही केज रखना है आपको। उसके बाद आपको जो कलर का मेल चाहिए, जैसे मैंने अभी अलग अलग म्यूटेशन बनाया, आप कैसे बना सकते हैं, उसमें से आपको कुछ पे वर्किंग करनी है तो वैसा आप मेल लेके आओ पहले। तो मेल इसमें ख़रीदना कैसे, आप अगर ये दो महीने में जो चाहते हैं उनके लिए बोल रहा हूँ, जिनके पास बहुत टाइम है और मतलब समझो अभी गर्मी में ख़रीद रहे हैं तो जून में breed करेंगे तो वो यंग ले ले, लेकिन जो जल्दी breed करना चाहते हैं वो एक एडल्ट मेल ले। एडल्ट मेल, एडल्ट मेल में जो एकदम पुराने मेल होते हैं ना वो अलग दिखते हैं उनके। आप देखेंगे ना तो चोच जो उनकी नोज़ होती है ना उधर ऐसा क्रैक होगा या फिर चोच ज़रा टूटी हुई होगी और एकदम मतलब वो बुढ़े जैसे दिखते होंगे, उनके आँख के इधर पंख गायब हुए होंगे थोड़े से, तो वो एकदम अच्छे रहते हैं, लेकिन वो थोड़े ओल्ड रहते हैं और इसलिए वो कुछ सेल करते हैं। तो वैसा नहीं लेना है आपको, मतलब जिसका ब्लू हुआ होगा एकदम अच्छे कलर है उसके और रेड है उसको, ये भी आई है अपनी आई रिंग भी आई हुई है, ऐसा आपको मेल लेना है और मतलब देखना है। और कभी भी रात को मत लो, मैं जब भी लेने जाता हूँ तो दोपहर को लेने जाता हूँ, जिससे मालूम पड़ता है कि एक्टिविटी क्या है। तो जो ज़्यादा एक्टिविटी कर रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, वो आपको मेल उठा के लेके आना है।
वो आप लेके आ गए। तो अगर अच्छे से आपने एडल्ट लिया है तो उसको सिर्फ पंद्रह दिन रखना है। अभी मैं जो ट्रिक बता रहा हूँ इसके बाद में ये आप ध्यान से सुनना, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। ये बहुत लोग इसमें मतलब कर नहीं पाते, मतलब बहुत लोग ये ट्रिक ट्राई करते हैं, मेल ऐसे लाते रखते, लेकिन वो फीमेल का जाता नहीं एक महीने रखने के बाद। तो इसमें आपको करना क्या है, ये पंद्रह दिन में, ये पंद्रह दिन रखने आपको इसको अच्छे से खाना और सॉफ्ट फूड देना है। और विटामिन कौन सा जो ज़रूरी है मैं उसके बारे में बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनना। विटामिन डी थ्री बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके यहाँ धूप आती है सुबह की तो चलेगा, सुबह की तो मतलब दोपहर की नहीं, दोपहर में वो उतना झेल नहीं पाता। सुबह का जो हल्की होती है ना सात बजे से ग्यारह बजे तक, वो अगर धूप आती है तो ठीक है, अगर नहीं आती है तो कौन सा मल्टीविटामिन सप्लीमेंट ले लो बर्ड का, और उसमें ना विटामिन डी थ्री लिखा होगा, होना चाहिए, विटामिन डी थ्री होगा उसके इंग्रेडिएंट के अंदर। तो आपको वो मल्टीविटामिन इसको हफ्ते में तीन बार देना है, तीन से दो बार देना है, ये पंद्रह दिन। विटामिन डी थ्री से क्या होता है, मेल के अंदर जो इनफर्टिलिटी है वो भी ख़त्म हो जाती है, मतलब फर्टिलिटी बढ़ जाती है मेल के अंदर। उसका जो मस्ती करता है ना, मतलब मेल एक झंडे से दूसरे का जाता है, वो हम लोग बोलते हैं ज़्यादा एक्टिव मेल है, ये विटामिन डी थ्री की वजह से होता है। मतलब जब विटामिन डी थ्री अच्छे मात्रा में होता है ना तभी होता है। तो ऐसे आपको मल्टी विटामिन देना है उसको, विटामिन डी थ्री। तो ये अच्छे से देने के बाद पंद्रह दिन के बाद आपको, आप देखेंगे कि मेल की एक्टिविटी ज़्यादा बढ़ गई है और एकदम अच्छा आपको लग रहा है कि इस मेल को अभी पेयरिंग लगाने ज़्यादा ही मस्ती पे आया, तो फिर आपको सभी फीमेल लाना है। तो अब ये भी ध्यान से सुनना, फीमेल आपको कैसी लाना है। फीमेल हमें एडल्ट लाना है, लेकिन ऐसी एडल्ट फीमेल जिसकी फर्स्ट ब्रीड हुई नहीं होगी, मतलब फर्स्ट ब्रीड करने वाली है। तो ये पहचानना बड़ा ही आ, मतलब थोड़ा कठिन होता है, मतलब ज़्यादातर जो ज़्यादा ब्रीड कर चुके हैं वो पहचान लेते हैं। तो यही मैं आपको ट्रिक्स बता रहा हूँ, ट्रिक्स। तो ये अभी समझो आप दुकान में गए तो आपको फीमेल ढूंढने जिसकी हल्की सी ब्राउन नोज़ हुई होगी और आई में रिंग आई होगी। और अभी मैंने जैसा बोला जिसकी मेल जो होता है ना ब्रीड किया हुआ, उसके आंखों के तो पंख निकल जाते हैं, चोच ज़रा रही रहती है। तो वैसे इसमें भी चोच एकदम मतलब नया रहना चाहिए, कोई उसको क्रैक नहीं आना चाहिए। और आप देखना कि आंखों के इधर उसका पंख निकला है कि नहीं। अगर समझो आंखों के इधर मतलब अच्छे से ठीक से बाल है एकदम मतलब फ्रेश दिखती है, थोड़ा मतलब एकदम पूरा गंजा नहीं हुए होते, थोड़ा सा बाल निकले होते जो फर्स्ट ब्रीड की होती है ना, वो आप क्या अगर समझो किसने ब्रीड की होगी तो आप उसको देखो, आप पहचान लेंगे। तो वैसे आपको फीमेल लेनी है, वैसे फीमेल लेनी है, हल्का सा ब्राउन नोज़ और वैसा ब्राउन नोज़ क्यों, क्योंकि वो फीमेल ब्राउन नोज़ मतलब फीमेल थोड़ी हीट पे है, मतलब वो पैर लगाने के रेडी है। अगर आप इसके सामने एकदम ही यंग फीमेल रख देंगे जिसकी वाइट नोज़ है, उसको पेयरिंग लगाना ही नहीं, तो मेल कोशिश करेगा, लेकिन जब फीमेल को पेयरिंग लगानी नहीं तो फिर कुछ टाइम के बाद मेल भी ये हो जाएगा, कंटाल जाएगा, मतलब परेशान हो जाएगा, इसलिए वो फिर पेयर नहीं लगाएगा। तो आपको वैसी फीमेल लेनी है। तो वो फीमेल लेने के बाद आपको उस मेल के साथ छोड़ देना है। तो आप देखेंगे ना, आपको तीन दिन कुछ रुकने की ज़रूरत भी, मतलब ये अगर मैं इस हिसाब से किया ना, कुछ ही मिनट लगेगा, आप कुछ ही मतलब पाँच छः मिनट के बाद देखो मेल उसके साथ जाएगा, अच्छे से चोच वोच मिला रहा होगा, तो समझ लेना पेयरिंग लग गई। और खाना एक्सचेंज कर रहे हैं, दाना एक्सचेंज कर रहे हैं, इसका मतलब कंफर्म है कि पेयरिंग लग चुकी है मेल फीमेल की। तो ये तो कंफर्म हो गया कि मेल फीमेल की पेयरिंग लग गई है। तो पेयरिंग लगने के बाद आपको आगे क्या करना है, अक्सर मैंने देखा जब ऐसे ब्राउन नोज़ लेके आते हैं तो फीमेल का एनवायरनमेंट चेंज होने के से, क्योंकि दुकान से घर पे लेके आते हैं तो उसकी फिर से वाइट नोज़ हो जाती है। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे तो वो आने का दिन आपको दो हफ्ता उसको कुछ देना नहीं है, मतलब मल्टीविटामिन हल्का चालू रख सकते हैं, सॉफ्ट फूड देना नहीं है। दो हफ्ते के बाद आपको सॉफ्ट फूड देना चालू करना है, सॉफ्ट फूड देना चालू करना है, जिससे है ना मतलब फीमेल हीट पाए। और अभी मैं आपको एक सीक्रेट सॉफ्ट फूड है उस पर मैं दूसरी वीडियो बनाऊंगा, जिसके वजह से तो ऐसे आपको है ना उसको सॉफ्ट फूड देना है। सॉफ्ट फूड देने के बाद हीट पे आएगी। तो जो सीक्रेट सॉफ्ट फूड की बात कर रहा था उस पर मैं अगली वीडियो बनाऊंगा, और वो है ना आपको मतलब आप देखो, वो मतलब समझ लो अगर आपको मालूम पड़ा कि वो सॉफ्ट फूड कैसे देना है, क्या रेसिपी है मैं जो इस्तेमाल करता हूँ, बड़ी आसान है, कुछ ज़्यादा ये नहीं है, मतलब एग्जॉटिक नहीं है, नॉर्मल है। और उसके वजह से फीमेल बस एक हफ्ते में हीट पे आ गई और ब्रीड पे आ गई, तो वो आपको देखना है, वो मैं डालूंगा अगर थोड़ी देर के बाद। तो अभी हम इसमें आगे बढ़ते हैं। तो ये देने के बाद है ना फीमेल ना थोड़ी हीट पे आ जाएगी, तो फिर फिर से उसको थोड़ा ब्राउन ना खोलने लगा। तो आपको क्या, अगर समझो वाइट नहीं हुआ ही नहीं, ब्राउन ही है, तो फिर आपको नेस्ट बॉक्स लगा देना है। नेस्ट बॉक्स या मटकी कुछ भी, मैं नेस्ट बॉक्स प्रेफर करता हूँ। तो आप क्या जो है वो आप उसे लगा दो एक कोने में अच्छे से, और एक डंडी रखना उसके सामने, जिससे उसको आसानी पड़े देखने, क्योंकि फीमेल डायरेक्ट फर्स्ट ब्रीड में फीमेल ज़रा डरी होती है, इसलिए वो डायरेक्ट जाती नहीं होल पे, वो डंडी से बैठ के देखती है। तो डंडी पास होगी तो आसानी पड़ेगी उसको। तो ऐसे आपको करना है, फिर आपको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना, मतलब नेस्ट बॉक्स में जा रही है आप बार बार देखने नहीं जाना चाहिए, आप बस दो बार जाना चाहिए, एक सुबह खाना डालने के लिए पानी सब चेंज करने के लिए, और रात को ढकने के लिए, बस इसके लिए जाना है आपको, ज़्यादा ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद आप कुछ ही हफ्तों के बाद देखेंगे, मतलब मैंने जो सॉफ्ट फूड दिया था उसके बाद मुझे कुछ दो हफ्तों के बाद मुझे रिजल्ट दिख गए, फीमेल ने अंडे दे दिए थे। तो वैसे ही आपके इधर भी अगर आप सब बराबर चल रहे हैं, और ये इसमें मल्टीविटामिन कोर्स बराबर रखना, कैल्शियम की फीमेल को कैल्शियम की ज़रूरत होगी तो कैल्शियम और विटामिन डी थ्री ये दो आप, ये सबसे दो सबसे इंपॉर्टेंट, तो इसका ध्यान रखना आप। तो इसी हिसाब से आप पूरे प्रोसेस के हिसाब से चलेंगे जो मैंने आपको बताया है, तो आपकी इधर पक्का Budgie है जो वो breed करेगा ही करेगा, तो याद रखना। तो ये जो प्रोसेस है, आप अगर आप थोड़ा स्क्रिप्ट किया होगा तो फिर से देख लेना, अच्छे से आप समझ लेना, क्योंकि आपके लिए बनाया और ये जो मैं बहुत ही सालों से इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो ये आपको भी काम आएगा। और मैंने जो बोला था कि विटामिन डी थ्री, वो ठीक है, विटामिन मैं दूसरा अलग से बना दूंगा, बस इतना याद रखना डी थ्री कैल्शियम ज़रूरी है, वो आप देना ये ब्रीडिंग से पहले, ब्रीड लेने से पहले दे देना, तो ये आप उस उनके लिए अच्छा होगा, मतलब कुछ एग वाइंडिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अगर आपने पूरा वीडियो एंड तक देख लिया है तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर जाना मत, क्योंकि मैं ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक आपके लिए लाता रहता हूँ। अगर आप पहली बार देख रहे हैं इस वीडियो को तो आपको पहले तो सब्सक्राइब करना है, और फिर मैंने आप मेरे चैनल पे देखो, मैंने बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो डाले हुए म्यूटेशन के बारे में जो ज़्यादा नहीं है यूट्यूब पे, तो मैं चाहता हूँ कि लोग इसके बारे में ज़्यादा जानने लगे, क्योंकि बहुत कम जानते हैं, तो वो भी जाके देख सकते हैं। So thank you for watching.